So hello everyone, welcome back to the channel. तो आज से हमारी सीरीज शुरू हो रही है जिसमें हम आपके जो है nep physics BSc 1st sem का जो आपका न्यू सिलेबस है, है ना, न्यू एजुकेशन पॉलिसी में जो आपका फिजिक्स का सिलेबस आया है उसको हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। और ये होने वाला है आपका लेक्चर नंबर 1, ठीक है। और जो आपकी यूनिट है वो है आपके यहाँ पर मैकेनिक्स, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्या किया हुआ है, जो आपका <clears throat> nep का जो आपके बीएससी के फर्स्ट सेमेस्टर में मैथमेटिक्स का सिलेबस है उसकी जो यूनिट 1 है उसका भी मैंने आपको यहाँ पे सॉल्यूशन दिया हुआ है। और उसकी मैंने जो है पूरी एक जो प्लेलिस्ट है वो मैंने यहाँ पे आपके लिए बना दी है। तो अगर आप उस प्लेलिस्ट को देखना चाहते हैं तो उस पूरी प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो आपको जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप जो है वहाँ से जा करके उस प्लेलिस्ट को भी देख सकते हैं और वहाँ के भी जो सॉल्यूशंस हैं उनको वहाँ पर जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो टाइम वेस्ट किए बिना जो है आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का जो सबसे पहला टॉपिक होने वाला है अपना वो है acceleration of a body on inclined plane, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं inclined Plane क्या होता है, ठीक है। तो बचपन में हम जो एक झूला होता था जिसको हम क्या बोलते थे, फिसल पट्टी, है ना, तो वो कुछ इस टाइप की जो आपको दिखाई देती थी। तो यहाँ से हम चढ़ते थे और यहाँ से यूं करके फिसल के नीचे को आते थे, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, inclined Plane बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, यहाँ पे जो आपका inclined Plane है ना, तो वहाँ पर आपकी एक बॉडी है। यहाँ पे देखो आप कंफ्यूज मत होना, ये आपकी दो बॉडी नहीं है, ये एक ही बॉडी है। ये क्या हुआ है ना, कुछ टाइम पहले ये यहाँ पे थी और कुछ टाइम बाद ये रोल करके जो है यहाँ पे चली गई। तो यहाँ पे जो है इस बॉडी ने जो रोल किया उस टाइम जो इसका एक्सेलरेशन क्या था वही हमने यहाँ पे क्या करना है, फाइंड आउट करना है, इसका हमने यहाँ पे जो है डेरिवेशन करना है, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे जो है आपको ये जो मैंने यहाँ पे <clears throat> डायग्राम बनाया इसको मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ और साथ ही साथ आप इसके नोट्स भी जो है लिखते रहो, है ना, जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें उनको लिखते रहो। और जो इस जो हमारा डायग्राम है, जो इसकी लैंग्वेज है उसको भी आप बड़ी आसानी से लिख सकते हो अगर मैं आपको ये समझा दूंगा तो, ठीक है। तो शुरू करते हैं। तो देखो यहाँ पे जो आपका inclined Plane है उसकी जो यहाँ पर हाइट है वो कितनी है, एच, ठीक है। अब यहाँ पे जो आपका ऑब्जेक्ट है ना, ये पहले यहाँ पे था और फिर ये कुछ टाइम बाद रोल करके जो है यहाँ पे चला गया। इसकी जो इंटेंसिटी है रोल करने की वो कितनी है, ओमेगा, यहाँ पे भी ओमेगा और यहाँ पे भी कितनी है, ओमेगा, ठीक है। तो पहले जो ये आपकी बॉडी है यहाँ पे थी और कुछ टाइम बाद कहाँ चली गई, यहाँ पे। तो जो इसने डिस्प्लेसमेंट किया वो यहाँ पे कितना हो जाएगा, एस, है ना, मतलब पहले यहाँ पे थी फिर यहाँ पे चली गई, तो जो इसने दूरी तय की वो यहाँ पे कितने हो गया, एस, ठीक है। यहाँ पे जो आपका <clears throat> एंगल है वो कितना हो जाएगा, थीटा, है ना। और यहाँ पे जो इसकी, यहाँ पे जो इसकी वेलोसिटी है वो कितनी हो जाएगी, वी, ठीक है। जो इसकी आ, हिंदी में बोलेंगे जो इसका अंतिम वेग है, है ना, और इंग्लिश में बोलेंगे जो इसकी फाइनल वेलोसिटी है वो कितनी हो जाएगी यहाँ पे, वी, ठीक है। चलो अब बात करते हैं जो आपको यहाँ पे ये वाली चीज़ दिखाई दे रही है। देखो इसमें क्या है, यहाँ पे पहले जो आपकी बॉडी थी वो ऊपर थी, फिर कुछ टाइम बाद कहाँ गई, नीचे। तो यहाँ से हमने क्या कर दी, एक लाइन ड्रॉ कर दी। और यहाँ पे जो इसकी, जो इसने यहाँ पर हाइट जो इसकी डिक्रीज हुई है, है ना, पहले जो क्या था, जो आपकी बॉडी थी ये ज़्यादा हाइट पे थी, फिर जब इसने रोल किया तो ये क्या हो गई, ये धीरे धीरे कम हाइट की ओर आने लग गई, है ना। तो यहाँ से यहाँ आने में जो हाइट में जो <clears throat> डिक्रीज हुआ है, मतलब जो हाइट कम हुई है, उसको हमने यहाँ पे कितना बोल दिया, एच डैश, है ना। पहले यहाँ पे थी, फिर बॉडी कहाँ गई, यहाँ, तो हाइट में कुछ ना कुछ तो कमी हुई, तो उसको हमने यहाँ पे कितना दिखा दिया, एच डैश, ठीक है। तो ये हो गया आपका यहाँ पे डायग्राम। तो आप इसकी जो लैंग्वेज है उसको बड़ी आसानी से लिख सकते हो, है ना। और अब जो है इसका यहाँ पे जो डेरिवेशन है उसको यहाँ पे शुरू करो। अब यहाँ पे देखो थोड़ा सा ध्यान से समझना, देखना जो यहाँ आपकी बॉडी है पहले ये ऊपर थी, फिर ये कहाँ आई, नीचे, है ना। जैसे जैसे ये बॉडी नीचे आएगी तो इसकी स्पीड बढ़ेगी, है ना, सीधी सी बात है, मतलब जो इसकी वेलोसिटी है वो बढ़ेगी। तो जैसे जैसे इसकी वेलोसिटी बढ़ेगी वैसे वैसे इसकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो भी बढ़ेगी, सीधी सी बात है। तो यहाँ पर जो मैं सबसे पहले चीज़ लिखने जा रहा हूँ वो मैं लिख रहा हूँ गेन इन, है ना, गेन मतलब कि जुड़ना, है ना, या फिर बढ़ना, गेन इन Translatory, trans L A translatory kinetic energy, है ना, के ई मतलब काइनेटिक एनर्जी, है ना। तो ये जो है आप सारी की सारी चीज़ें अपनी क्लास इलेवेंथ में पढ़ के आए हो कि ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी और जो आपकी रोटेटरी काइनेटिक एनर्जी, सारी की सारी चीज़ें क्या होती हैं और इनका फॉर्मूला क्या होता है, है ना। तो आपको पता होगा जो आपकी ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी होती है उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है one by two M V square, ठीक है, ये आपको पता होगा, है ना। ये सारे के सारे जो आपके क्लास इलेवंथ के टॉपिक हैं, तो इसको हम यहाँ पर बनाए थे आपका इक्वेशन नंबर वन, ठीक। तो अगर आपकी जो है यहाँ पे गेन हुआ है ट्रांसलेटरी जो आपकी काइनेटिक एनर्जी है, तो इसका मतलब यहाँ पे जो इसकी रोटेटरी काइनेटिक एनर्जी होगी उसमें भी क्या होगा, गेन हुआ होगा। तो यहाँ पे लिख देते हैं gain in rotatory, rotatory kinetic energy. तो इसका फॉर्मूला आपको जो है पता होना चाहिए, है ना, क्या होता है जो आपका रोटेटरी काइनेटिक एनर्जी उसका फॉर्मूला क्या होता है, one by two I omega square, है ना। और आई क्या होता है आपका यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो ये चीज़ आपको पता होगी, है ना। ये सारी की सारी चीज़ें जो है आप अपनी क्लास इलेवन में पढ़ते हो, नहीं भी पता तो मैं यहाँ पे आपको जो है साथ में ये सारी की सारी चीज़ें जो है बताते चलता हूँ। इसको हमने यहाँ पे बना दिया इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। तो अब देखो मेरी बात को ध्यान समझना, एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ जो होती है आपकी, एक सेकेंड, है ना, जो होती है आपकी radius of gyration, radius of gyration, G Y A T I O N, ठीक है। तो आपने इस चीज़ के बारे में पढ़ा होगा, नहीं भी पढ़ा तो मैं आपको जो है इसके बारे में बताता हूँ। देखो आपको पता है कि जो आपका एक है ना, आपका एक सिस्टम है, तो उसके जो यहाँ पे सेंटर ऑफ मास होते हैं वो आपके यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। तो अगर वहाँ पे जो आपके सेंटर ऑफ मास है, अगर वो वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट हैं तो उनकी जो वहाँ पे रेडियस होगी वो भी वो भी आपके यहाँ पे क्या होगी, डिफरेंट डिफरेंट होगी, है ना, सीधी सी बात है। तो इसके लिए देखो क्या होता है, जब आपकी जो बहुत सारी जो एक सिस्टम में बहुत सारी जो रेडियस होती है ना, उनको जब हम एक साथ ऐड कर देते हैं तो तब जो हमको चीज़ मिलती है उसको हम बोलते हैं रेडियस ऑफ गायरेशन। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका जो आपका फॉर्मूला होता है वो होता है I is equals to M K square. ये आपका फॉर्मूला होता है रेडियस ऑफ गायरेशन का, ठीक है। ये सारी की सारी चीज़ें जो है आपने क्लास इलेवंथ में पढ़ के आए हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको जो है साथ में रिवाइज भी करते हुए चल रहा हूँ। तो इसको हम यहाँ पर बनाते हैं अपनी इक्वेशन नंबर थ्री, ठीक है। तो I is equals to कितना हो जाएगा, एम के स्क्वायर। तो देखो आप क्या करेंगे, जो यहाँ पर आई की हमारे पास वैल्यू आई है ना, जो हमारे पास आई का फॉर्मूला है उसको हम यहाँ पर कहाँ रख देंगे, इक्वेशन नंबर टू में, है ना। तो आपकी जो है काइनेटिक एनर्जी कौन सी वाली, रोटेटरी, तो यहाँ पर आर लिख देते हैं, तो ये दिखा रहा है रोटेटरी काइनेटिक एनर्जी को। तो क्या हो जाएगा, देखो वन बाई टू तो था ही, अब साथ में क्या था, आई था ना, तो आई यहाँ पर जो है आई की जगह हम कितना लिख देंगे, एम के स्क्वायर, तो कितना आ जाएगा एम के स्क्वायर, और साथ में कौन था, ओमेगा स्क्वायर, तो कितना आ जाएगा ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। ये जो के है ना, यही आपका क्या है, रेडियस ऑफ गायरेशन, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। चलो तो इसको यहाँ पे जो है इक्वेशन साथ में बनाते चलते हैं, इक्वेशन नंबर फोर, ठीक है। तो इक्वेशन बनाने से क्या होता है, कंफ्यूजन नहीं होती। तो ये चीज़ आपके यहाँ पे हो गई, ठीक है। अच्छा अब देखो ये तो हो गई आपकी जो है ट्रांसलेटरी एनर्जी, है ना, सॉरी जो है आपकी <clears throat> ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी, और ये हो गई आपकी जो है रोटेटरी काइनेटिक एनर्जी। अब अगर मेरे को टोटल एनर्जी निकालनी है, ठीक है, तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पर बोलूँ कि टोटल एनर्जी, तो टोटल एनर्जी टोटल एनर्जी जिसको यहाँ पे ई से दिखा देंगे, है ना, या फिर इसको बोल लेंगे टोटल काइनेटिक एनर्जी, है ना, टोटल एनर्जी गलत हो जाएगा, टोटल काइनेटिक एनर्जी। तो देखो उससे क्या होगा, जो आपकी ट्रांसलेटरी है ना, जो आपकी ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी है और जो आपकी रोटेटरी काइनेटिक एनर्जी है, जब हम दोनों को ऐड करेंगे तभी हमारी क्या निकल के आएगी, टोटल काइनेटिक एनर्जी निकल के आएगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ के ई, है ना, मतलब काइनेटिक एनर्जी कौन सी वाली है, ट्रांसलेटरी प्लस जो आपकी काइनेटिक एनर्जी कौन सी वाली, रोटेटरी वाली। तो जब हम दोनों को ऐड करेंगे तभी आपकी जो है टोटल काइनेटिक एनर्जी निकल के आने वाली है। तो यहाँ पर जो है, है ना, जो हमने <clears throat> अपने ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू निकाली उसको यहाँ पर रख देंगे, और जो हमने अपनी रोटेटरी काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू निकाली उसको यहाँ पर पुट कर देंगे, और फिर आगे देखते हैं कि क्या होता है। यहाँ तक जो आपका डेरिवेशन है वो यहाँ पर कंप्लीट हो गया था। तो यहाँ पर जो अपना आया था वो था total kinetic energy is equals to K E T, है ना। इसका मतलब जो आपकी यहाँ पर ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी है और यहाँ पर जो आपका आर है वो क्या हो जाएगा, रोटेटरी काइनेटिक एनर्जी। तो हम जब दोनों को जोड़ देंगे तो जो हमारे पास एनर्जी निकल के आएगी वो होगी टोटल काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमने इनकी वैल्यू निकाली है उनको यहाँ पर जो पुट कर देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी, है ना, ये आपकी जो है टोटल काइनेटिक एनर्जी। तो इसका जो है आपकी, है ना, यहाँ पर जो आपकी ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी आई थी उसका जो यहाँ पर वैल्यू आई थी वो कितनी आई थी, one by two M V square. तो इसको यहाँ पर लिख देते हैं one by two M V square, one by two M V square, ठीक है। और जो आपकी रोटेटरी काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू निकल के आई थी वो कितनी थी देख लो, one by two M K square omega square. तो इसको भी लिख देते हैं one by two M K square और कितना हो जाएगा, ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। चलो अब देखो आगे क्या होगा। तो यहाँ पे इसको बनाते हैं अपने इक्वेशन नंबर फाइव, ठीक है। तो ये अपनी इक्वेशन नंबर फाइव बन जाएगी। तो अब देखना मेरी बात को ध्यान से देखो, आपको एक फॉर्मूला पता है क्या होता है, we know that, we know that, ठीक है। हमको एक फॉर्मूला पता है क्या होता है, V is equals to R omega, है ना। ये भी आपने जो अपनी क्लास इलेवंथ में पढ़ा है, V is equals to R omega, ठीक है। आपको इस फॉर्मूले के बारे में पता होगा, इससे जो है आपने काफ़ी सारे Numericals भी सॉल्व किए होंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो आर को जो है इधर भेज देते हैं लेफ्ट हैंड साइड में, तो क्या हो जाएगा, omega is equals to V by R, है ना, इतना हो जाएगा। तो ये अपने पास जो है किसकी वैल्यू निकल के आ गई है, ओमेगा की। तो यहाँ से क्या करेंगे, देखो जो आपकी ओमेगा की वैल्यू है इसको कहाँ पुट कर देंगे, आपकी इक्वेशन नंबर फाइव में, ठीक है। तो ओमेगा की जगह कितना आ जाएगा आपका वी बाई आर. तो कितना हो जाएगा, जो आपकी टोटल काइनेटिक एनर्जी है, है ना, यहाँ पे इसको है टी कर देते हैं, मतलब कि जो आपकी टोटल काइनेटिक एनर्जी। तो कितना हो जाएगा, देखो one by two M V square आपका सेम रहेगा, इसमें कोई चेंजिंग नहीं होगी, plus one by two M K square भी सेम रहेगा। देखो यहाँ पे क्या है ओमेगा स्क्वायर ना, तो यहाँ पे जो ओमेगा है इसकी जगह कितना आ जाएगा वी बाई आर, है ना, तो कितना हो जाएगा V square by R square. इतना आपको समझ में आ गया होगा। चलो आगे देखते हैं, के ई और ये क्या है टोटल, ठीक है। यहाँ पे जो है एक चलो टोटल लिख देते हैं, वरना जो है ट्रांसलेटरी लग रहा है, टी ओ टी ए एल, ठीक है, यहाँ पे भी ओ टी ए एल, है ना। यहाँ पे जो है थोड़ी सी कंफ्यूजन हो जाएगी वरना, है ना, यहाँ पे भी टी है, ये आपकी जो है ट्रांसलेटरी है और ये जो है ये आपकी कौन सी है, टोटल है, ठीक है। चलो तो अब देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे भी क्या है one by two M V square, यहाँ पे भी क्या है one by two M V square, दोनों से one by two M V square common ले लेंगे, तो one by two M V square दोनों से कॉमन आ जाएगा। यहाँ से पूरा का पूरा जो है ये कॉमन जा चुका है, तो यहाँ कितना आ जाएगा वन प्लस देखो यहाँ क्या बच जाएगा K K square upon R square. तो इतनी चीज़ आपकी जो है बच जाएगी। चलो यहाँ पे इसको बना लेते हैं अपना इक्वेशन नंबर सिक्स।
इक्वेशन नंबर सिक्स ये आपके यहाँ पे बन जाएगी, ठीक है। चलो अब देखते हैं आगे, आप मेरी बात को ध्यान से सुनना। अब देखना, अब क्योंकि चलो यहाँ पे देख लेते हैं जो अपना डायग्राम है, क्योंकि जो आपका ये <clears throat> जो आपकी बॉडी है ये यहाँ से क्या कर रही है, इसमें जो है हाइट कम होती जा रही है ना, जैसे जैसे ये नीचे को आती रहेगी, जैसे जैसे रोल करके नीचे को आती रहेगी तो हाइट कम होगी, और हाइट कम होगी तो इसका मतलब जो इसकी पोटेंशियल है, जो इसकी <clears throat> यहाँ पे जो इसकी पोटेंशियल एनर्जी है मतलब कि पीई, वो भी यहाँ पे क्या होगी आपकी कम होगी, ठीक है। तो लिख देते हैं यहाँ पे आगे देखो, लॉस इन लॉस है ना, लॉस मतलब कि घटना या फिर कम होना, लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी है ना, पीई मैंने लिख दिया पोटेंशियल एनर्जी। तो आपको पता है जो आपका पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है वो कितना होता है, एम जी एच। तो यहाँ पे एम जी तो सेम आएगा। अब देखो मेरी बात को ध्यान से समझना, यहाँ पे जो हाइट है वो कितनी कम हुई है, देखो पहले जो आपकी बॉडी थी वो पहले यहाँ पे थी, फिर जो है रोल करते करते कहाँ गई नीचे, तो जो हाइट कम हुई है वो यहाँ पे कितनी कम हुई है, एच डैश। तो यहाँ पे एम जी एच की जगह कितना आ जाएगा, एम जी एच डैश, क्योंकि एच डैश हाइट ही कम हुई है उसके रोल करके नीचे आने में, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। चलो अब देखो आगे क्या करेंगे है ना, यहाँ पे जो है ये चेंज कर लेते हैं। तो देखो in in triangle A B C, अब ये क्या है देखो यहाँ पे, ये देखो आपको दिखाई दे रहा है ए बी सी हमारा एक ट्रायंगल है। तो यहाँ पर हम ले लेंगे साइन थीटा, ठीक है। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ अभी आपको सबको समझ में आएगा। तो यहाँ पर हम क्या ले लेंगे इसमें साइन थीटा है ना। तो आपको पता है साइन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, क्लास टेंथ में आपने पढ़ा है, है ना। तो आपको पता होगा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, है ना। अगर हिंदी की हिंदी में बात करें तो लंब बट्टे कर्ण, तो यहाँ पे लिख देते हैं, है ना, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है। तो आपको पता है परपेंडिकुलर क्या होता है, है ना। अगर हमारे पास क्या है, एक हमारे पास 90 डिग्री एंगल का आ, कोई हमारे पास ट्रायंगल है, तो उसमें जो आपका यहाँ पे आ, जो आपका लंब होता है या फिर जो आपका परपेंडिकुलर होता है वो होती है ये चीज़। तो यहाँ पे जो इसकी जो यहाँ से लेके यहाँ तक की जो इसकी वैल्यू है वो कितनी यहाँ पे एच डैश, तो आपको पता है। तो यहाँ पे जो आपका परपेंडिकुलर है उसकी जगह कितना आ जाएगा एच डैश। और जो आपकी <clears throat> यहाँ पे इसका हाइपोटेन्यूज मतलब कि जो आपके जो आपका त्रिभुज है, जो आपका ट्रायंगल है, उसकी जो सबसे लंबी वाली जो आपकी भुजा है तो वो क्या हो जाएगी, देखो यहाँ से लेके यहाँ तक की है। तो आपको पता है यहाँ से लेके यहाँ तक जो है दूरी तय की है किसने, हमारी बॉडी ने, और उसकी जो यहाँ पे वैल्यू है वो कितनी है एस। तो जो आपका हाइपोटेन्यूज है उसकी जगह यहाँ पे कितना आ जाएगा एस। तो ये चीज़ आ गई। तो क्या चीज़ निकल के आ गई आपकी, sine theta is equals to H dash by S, इतना निकल के आ गया है ना। ये जो एस है इसकी यहाँ पे जो है साइन थीटा के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो क्या निकल के आ जाएगा H dash is equals to S sine theta. तो इतनी बात आपको मेरी समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो अब आपको समझ में आया होगा कि मैंने साइन थीटा क्यों लिया, क्योंकि मेरे को यहाँ पे एच डैश की वैल्यू निकालनी थी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है थोड़ी सी कुछ इक्वेशंस बना लेते हैं। तो ये थी आपकी इक्वेशन नंबर सिक्स, इसको यहाँ पे बना लेते हैं इक्वेशन नंबर सेवन, और इसको बना लेते हैं यहाँ पे इक्वेशन नंबर एट। तो अब हम क्या करेंगे, जो आपकी इक्वेशन नंबर एट है ना, वहाँ से जो आपके एच डैश की वैल्यू है उसको हम इक्वेशन नंबर सेवन में यहाँ पे एच डैश की जगह रख देंगे। तो ये क्या बन जाएगा, M G S sine theta, है ना। एच डैश की जो वैल्यू है वो क्या है, एस साइन थीटा। तो इस एच डैश की जगह कितना आ जाएगा, एस साइन थीटा। तो इसको कर देते हैं यहाँ पे। तो देखो जो आपकी <clears throat> नई वैल्यू बन जाएगी वो क्या बन जाएगी, लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी, है ना, लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी। तो क्या हो जाएगा, देखो एम जी तो आपका सेम था और एच डैश की जगह कितना आ जाएगा, एस साइन theta, ठीक है। तो साथ में जो है इक्वेशन बनाते हुए चलते हैं, तो ये बन जाएगी आपकी इक्वेशन नंबर कितनी, इक्वेशन नंबर नाइन बन जाएगी, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं जो इसका सॉल्यूशन है अगले पेज पे। यहाँ पे जो अपना डेरिवेशन है उसको आगे कंटिन्यू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिखी है, तो यहाँ पे according to law of conservation of energy, तो जो आपका कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का लॉ है उसकी स्टेटमेंट क्या कहती है कि gain in kinetic energy is equals to loss in potential energy. मतलब कि कोई आपकी एक बॉडी है, कोई एक ऑब्जेक्ट है, उसकी काइनेटिक एनर्जी में जितना गेन होगा, मतलब जितनी उस ऑब्जेक्ट की काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी उतनी ही उस ऑब्जेक्ट की पोटेंशियल एनर्जी कम होगी, या फिर इसका ठीक उल्टा, ठीक है। तो इतनी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। तो जितना अभी तक हमने यहाँ पर जो डेरिवेशन किया है उसमें हमने जितनी उस ऑब्जेक्ट की है ना जो रोल करके नीचे की ओर आ रहा है उसकी जो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी है उसमें जितना गेन हुआ है वो हमने यहाँ पर निकाला है, है ना। यहाँ पर हमने जो है यहाँ पे ये इसमें यहाँ पे निकाल रखा है, और जितना लॉस हुआ है वो भी हमने यहाँ पे निकाला है। तो उन दोनों चीज़ों को यहाँ पे इस इक्वेशन में यहाँ पे रख देते हैं। तो क्या कह रहा है, गेन इन काइनेटिक एनर्जी। तो यहाँ पे देख लो जो आपकी काइनेटिक एनर्जी है उसमें टोटल गेन कितना हुआ है, है ना, टोटल काइनेटिक एनर्जी हमने यहाँ पे निकाली है कितना है, one upon two M V square. और यहाँ पे अच्छा इसको हमने यहाँ पे क्या कर लिया था, यहाँ पे नीचे जो है कॉमन निकाल लिया था अपनी इक्वेशन नंबर सिक्स में, तो कितना है one by two M V square और ब्रैकेट में one plus K square upon R square. तो यहाँ पे इसको लिख देते हैं। तो यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा आपका one by two M V square और यहाँ पे कितना हो जाएगा one plus K square by R square, ठीक है। ये हमने जो है निकाल लिया था गेन इन काइनेटिक एनर्जी, जिसको हमने यहाँ पे क्या बोला था, टोटल काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे सेकंडली क्या रहा है, लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी। तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाएगा, M G S sine theta. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, M G S sine theta. तो ये जो है हमने चीज़ें निकाली थी और उनको हमने यहाँ पे इस फॉर्मूले में पुट कर दिया है, ठीक है। चलो अब देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो आपका m है उससे आपका m जो यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा। और यहाँ पे क्या कर लेते हैं, यहाँ पे जो आपका ये वाला जो जो आपकी ये वाली टर्म है और जो आपका ये टू है इसको जो है आपका राइट हैंड साइड में भेज देते हैं। तो कितना हो जाएगा, v square is equals to, है ना, जो आपकी ये पूरी टर्म है ये वी स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई में है तो इसको राइट हैंड साइड में भेजेंगे तो डिवाइड में चली जाएगी। तो कितना हो जाएगा, G S sine theta upon one plus K square upon R square, है ना। और जो टू है ये डिवाइड में है तो कहाँ आ जाएगा आपका मल्टीप्लाई में। तो ये चीज़ आपकी जो है निकल के आ गई, ठीक है। अब ऐसा मैंने क्यों किया, आप देखना मेरी बात को ध्यान से। थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, ठीक है, ये आपका जो है क्लास नाइन्थ का और क्लास इलेवेंथ का है ना, दोनों में आज जो है आप इक्वेशन ऑफ मोशन पढ़ते हो तो आपको पता होगा कि जो आपकी थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन है वो क्या है, V square is V square minus U square is equals to two A S, है ना। आपको इस चीज़ के बारे में पता होगा, ये आपकी जो है थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन है, ठीक है। अब हम इस जो हमारा केस है जो हमने लिया हुआ है इसके लिए हम बात कर लेते हैं। देखो मेरी बात को ध्यान से समझना, यहाँ पे जो आपका केस है कुछ इसी टाइप का है। यहाँ पे आपको पता होगा जो v होती है वो होती है आपकी फाइनल वेलोसिटी और जो आपकी u, जो आपका u होता है वो होता है आपका इनिशियल वेलोसिटी। तो देखो जब ये आपका यहाँ पर ऑब्जेक्ट है ये रोल करना जब शुरू करेगा तो जो इसकी इनिशियल वेलोसिटी है, मतलब जो इसका u है, है ना, जो इसकी इनिशियल वेलोसिटी है वो यहाँ पर कितनी होगी, जीरो, है ना। ये सारी की सारी चीज़ें आप पढ़ के आए हो, बेसिक्स हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, देखो we square की जगह वी स्क्वायर रहेगा और जो आपकी इनिशियल वेलोसिटी है, हिंदी में बोलते हैं प्रारंभिक वेग, वो यहाँ पर कितना हो जाएगा, जीरो, है ना। और यहाँ पर कितना हो जाएगा, टू टू ए एस, ठीक है। तो यहाँ पे जो अपने पास इक्वेशन निकल के आएगी वो क्या होगा, V square is equals to two A S. अब मैंने यहाँ पे इक्वेशन क्यों बनाई है अभी आपको समझ में आएगा। देखो है ना, पीछे अपनी कितनी इक्वेशन बन गई थी, नौ इक्वेशन बन गई थी, इसको तो यहाँ पे बना लेते हैं इक्वेशन नंबर टेन और इसको यहाँ पे बना लेते हैं भाई अपना इक्वेशन नंबर इलेवन। अब देखना ध्यान से, मेरी बात को ध्यान से समझना, यहाँ पे मैं एक जो है पहले स्टेटमेंट लिख दूँ, उसके बाद देखेंगे क्या होता है। Comparing pairing equation ten and equation eleven, ठीक है। तो इक्वेशन नंबर टेन और इक्वेशन नंबर इलेवन को हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं आपस में। देखो मेरी बात को ध्यान से समझना, यहाँ पे जो आपका लेफ्ट हैंड साइड है वहाँ पे आपका वी स्क्वायर है, बिल्कुल वहाँ पे वी स्क्वायर है, और यहाँ पे भी आपका क्या हो जाएगा, वी स्क्वायर है, है ना। अच्छा, उसके बाद देखो यहाँ पे आपका टू है, तो यहाँ पे भी आपका क्या है, टू है, ठीक है। यहाँ पे देखो आपका एस है, तो यहाँ पे भी आपको जो है एक एस दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे आपको समझाने के लिए यहाँ पे इस एस को यहाँ से जो है कैंसिल आउट कर देते हैं और इस एस को यहाँ पे लिख देते हैं, उससे आपको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो देखो क्या था, टू आपका यहाँ पे भी था और टू आपका यहाँ पे भी है। देखो एस आपका ये है और एस आपका ये है, तो यहाँ पे जो ये वाली जो चीज़ है ना, ये वाली बची हुई चीज़, ये वाली है ना, तो ये इस पूरी ये जो चीज़ है जो आपका ये पूरा का पूरा यहाँ पर कॉम्पोनेंट है, ये किसकी जगह आ रहा है, ए की जगह आ रहा है, नहीं आ रहा। तो इसका मतलब जब हम कंपेयर कर रहे हैं तो देखो वी स्क्वायर वी स्क्वायर ये सेम है, टू और टू आपका सेम है और एस और एस आपका सेम है, बस यहाँ पे ए की जगह जो चीज़ आ रही है वो आपका ये पूरा पूरा कंपोनेंट है। तो इसका मतलब ये पूरी की पूरी जो चीज़ है ये आपकी किसके बराबर हो जाएगी, ए के बराबर। तो कितना आ जाएगा, है ना, हमने यहाँ पे जो है इक्वेशन नंबर टेन और इलेवन दोनों को क्या कर दिया, कंपेयर कर दिया। तो उसके बाद हमको ये चीज़ मिल गई, A is equals to G sine theta upon one plus K square upon R square. तो ये हमको यहाँ पे मिल गया ए। और आपको पता है कि ए क्या होता है, ए ही हमारा क्या होता है, एक्सेलरेशन होता है, और यही हमने निकालना था एक बॉडी के लिए जो कि inclined Plane पे रोल कर रही है। तो ऐसे आपका जो है ये वाला डेरिवेशन कंप्लीट होता है।